हेलो फ्रेंड्स, गुड आफ्टरनून। कैसे हो? होप करता हूँ आप सब लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में आप लोगों से मैं छोटा सा हिंदी लैंग्वेज का टेस्ट लूँगा, specially UP B.Ed entrance exam 2023 के लिए। फ्रेंड्स, इस वीडियो में जो टोटल आपके क्वेश्चंस होंगे वो होंगे 15। अगर आप लोग 15 में से 7 प्रश्न सही कर लेते हैं तो आपकी हिंदी की तैयारी अच्छी है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे डेली क्लासेस का टाइमिंग आप सभी लोग देख सकते हैं। अगर आप लोगों को इस बार सरकारी सीट लेना है, अच्छे अंकों के साथ बीएड में प्रवेश लेना है, तो education with Sahil YouTube channel को सब्सक्राइब करें बिल्कुल फ्री में तैयारी के लिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये हमारा Crash course भी है, मात्र एक सौ साठ रुपये में आप लोग अपनी बीएड एंट्रेंस एग्जाम की कंप्लीट तैयारी कर सकते हैं हमारे पीडीएफ के थ्रू। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया हूँ, परचेज कर सकते हैं। इसमें सभी सब्जेक्ट के टॉपिक वाइज 5000 से ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एंड 10 ईयर के पीवाईक्यू आपको देखने को मिल जाएंगे। तो बहुत ही हेल्पफुल Crash course है, हज़ारों बच्चों का विश्वास है। इस बार भी बहुत सारे बच्चे परचेज किए हैं और अपनी ज़बरदस्त तैयारी वो लोग कर भी लिए हैं। तो अभी आप लोगों के पास पर्याप्त समय है, सोचिए विचारिए मत, नहीं तो प्राइवेट में आपका जब एडमिशन होगा तो बहुत पैसे लगते हैं, मैं बता देता हूँ, ठीक है ना। चलिए, तो सरकारी सीट लेना है तो भाई Crash course जरूर परचेज करिए और अपनी ज़बरदस्त तैयारी शुरू कर दें। पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है कि जो है संदेश रासक के जो है रचयिता हैं कौन, बताएं सब लोग। संदेश रासक के रचयिता हैं कौन? सभी लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे। आंसर सोचने का ज़्यादा समय चाहिए तो आप लोग वीडियो को रोक भी सकते हैं। संदेश रासक के रचयिता कौन है? तो वो है अब्दुल रहमान, ठीक है ना। यहाँ पे 51 का सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, कौन सा महीना भाद्रपद महीने के बाद आता है? बताएं उस महीने का नाम जो भाद्रपद महीने के बाद आता है। सभी को गुड आफ्टरनून भाई, वीडियो को लाइक शेयर करते रहो सभी लोग और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। कौन सा महीना भाद्रपद महीने के बाद आता है? तो वो है अश्विन, ठीक है ना। 52 का बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, सावधान मनुष्य यदि विज्ञान है तलवार तो इसे फेंक दे फेंक, तजकर मोह स्मृति के पार पंक्तियों के रचयिता हैं कौन? नागार्जुन, दिनकर या अज्ञेय है निराला। 53 का जवाब देने का प्रयास करेंगे तो इसके जो रचयिता हैं पंक्ति के वो हैं दिनकर जी। 53 का बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। प्रथम तार सप्तक का प्रका जो है प्रकाशन वर्ष कौन सा है ये आपको बताना है। बताएंगे सब लोग, प्रथम तार सप्तक का प्रकाशन वर्ष है कौन सा? सभी को वेरी वेरी गुड आफ्टरनून भाई, वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो। तो प्रथम तार सप्तक का प्रकाशन वर्ष है 1943, यहाँ पे ए वाला आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न, तोड़ने ही होंगे मठ और गढ़ सब किसकी पंक्ति है? बताएंगे सब लोग, तोड़ने ही होंगे मठ और गढ़ सब किसकी पंक्ति है? तो ये पंक्ति है मुक्तिबोध जी की। 55 का डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। हिंदी शब्दकोश में अन्न किस वर्ण से पहले आता है? बताएंगे सब लोग, हिंदी शब्दकोश में अन्न किस वर्ण से पहले आता है? सभी लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे। तो ये आता है आहा के पहले, ठीक है। चलिए 56 का जो है आपका सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, निम्नलिखित में से दंतव्य वर्ण कौन सा है बताएं, दंतव्य वर्ण कौन सा है?
निम्नलिखित में से दंतत्व वर्ण कौन सा है इसमें? तो ता आपका, ता का उच्चारण किससे होता है? दंत से होता है। टा का उच्चारण मूर्धन से होता है, चा का तालु से होता है, इसका अनुनासिक से, ठीक है। चलिए, शब्दकोश में निम्न में से सर्वप्रथम आने वाला शब्द कौन सा है? बताइए सब लोग, शब्दकोश में निम्न में से सर्वप्रथम आने वाला शब्द कौन सा है? तो वो है आपका प्याऊ, ठीक है। चलिए, महाधन उदय, इसका जो है ये किसका संधि विच्छेद है आपको बताना है। बताइए सब लोग, महाधन उदय किसका संधि विच्छेद है? महोदय का है, ठीक है। चलिए, बहुत ही अच्छे। सद्भावना का संधि विच्छेद क्या हो जाएगा? सद्भावना का संधि विच्छेद क्या होगा बताएंगे सभी लोग। सद्भावना का संधि विच्छेद क्या होगा? सद्धन भावना हो जाएगा, ठीक है। साठ का डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। वाक्य में प्रयुक्त शब्द को कहते हैं क्या? वाक्य में प्रयुक्त शब्द को कहते हैं क्या? पद कहते हैं। क्या कहते हैं? पद कहते हैं। चलिए, बहुत अच्छे। डॉट डॉट बोलो कोई सुन ना लेगा, वाक्य में रिक्त स्थान में क्या आएगा? जोर से बोलो, गाकर बोलो, चीख कर बोलो, धीरे बोलो, क्या आएगा यहाँ पे खाली स्थान पे बताइए सब लोग। कुछ भी डाउट्स हैं तो आप लोग इंस्टा पे भी आप लोग हमें फॉलो कर सकते हैं। इंस्टाग्राम आईडी की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, आप लोग हमसे बातचीत भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे धीरे आएगा आपका, धीरे बोलो कोई सुन लेगा, ठीक है। चलिए, वाक्य में शब्दों का क्रम निर्धारित होता है किससे? पदक्रम से, भाषा से, छंद से या अलंकार से? तो वाक्य में शब्दों का क्रम निर्धारित होता है पदक्रम से, ठीक है। चलिए, बहुत अच्छे। वनमास में समास बताना है आपको, बताइए सब लोग, वनमास में समास कौन सा है? तत्पुरुष समास हो जाएगा आपका, ठीक है। चलिए, बहुत अच्छे। निम्नलिखित में से द्विगु समास किसमें बताएं? द्विगु समास किसमें है? सप्ताह में आपका द्विगु समास है, ठीक है। सो फ्रेंड्स, ये थे आपके हिंदी लैंग्वेज के टॉप 15 क्वेश्चंस। इन 15 क्वेश्चंस में से जितने भी क्वेश्चंस आपके करेक्ट हुए हों कमेंट बॉक्स में नाम स्कोर अपना जरूर बताइएगा। और ऐसी ही डेली वीडियोस देखने के लिए आप लोग हमारे channel education with Sahil YouTube channel को सब्सक्राइब करें।